गुड मॉर्निंग एवरीबॉडी। देखिए आज का हमारा टॉपिक है magnetic field on the axis of a circular current loop, एक वृत्ताकार धारावाही लूप के अक्ष पर चुंबकीय क्षेत्र। बायो सेवर्ट लॉ में हम लोगों ने पढ़ा था कि अगर कोई करंट कैरिंग कंडक्टर हो जिसमें आई करंट फ्लो हो रहा हो और इस कंडक्टर के कारण किसी पॉइंट पी पर मैग्नेटिक फील्ड बी का वैल्यू फाइंड करना हो, तो हम सबसे पहले इस कंडक्टर में एक छोटा सा करंट एलिमेंट लेते हैं आईडीएल। इस करंट एलिमेंट के कारण यहां पर मैग्नेटिक फील्ड डीबी का वैल्यू निकालते हैं, जिसका फॉर्मूला हम लोगों ने सीखा था mu naught by four pi IDL sine theta by R square, जहां पर थीटा, थीटा किसके बीच का एंगल है, angle between, angle between IDL vector and R vector, यानी करंट एलिमेंट वेक्टर और पोजीशन वेक्टर के बीच का एंगल है आपका थीटा। तो ये डीबी निकालने के बाद क्या करते हैं, ऐसा ऐसा करंट एलिमेंट बहुत सारा होगा इस वायर में, यहां से यहां तक इन्फिनाइट करंट एलिमेंट होगा और सारे एलिमेंट के कारण यहां पर मैग्नेटिक फील्ड का वैल्यू डीबी होगा। अगर सारे मैग्नेटिक फील्ड डीबी को इंटीग्रेट करेंगे तो पूरे वायर के कारण मैग्नेटिक फील्ड बी निकल जाएगा। ठीक है, तो यही कॉन्सेप्ट है। अगर पूरे वायर के कारण किसी पॉइंट पर मैग्नेटिक फील्ड निकालना हो तो हम एक छोटे से एलिमेंट के कारण मैग्नेटिक फील्ड निकालेंगे डीबी और उसको फिर क्या करेंगे, इंटीग्रेट करेंगे, तो पूरे वायर के कारण मैग्नेटिक फील्ड मिल जाएगा। तो चलिए टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहां पर समझना है circular current loop. Circular current loop क्या है? ये मान लो एक वायर है जिसको हमने सर्कल के फॉर्म में मोड़ा हुआ है। ठीक है, ये वायर है सर्कुलर वायर, सर्कुलर वायर एक वृत्ताकार तार है, यानी वृत्त के आकार का एक वायर है, एक वायर है, एक तार है जिसको हमने सर्कल के तरह मोड़ दिया है। ठीक है, इस वायर का ये सेंटर है। इस वायर में करंट फ्लो हो रहा है आई एम्पियर, आई एम्पियर का करंट इस तरीके से फ्लो हो रहा है। तो इस वायर के चारों तरफ क्या बनेगा, मैग्नेटिक फील्ड बनेगा। इस वायर के चारों तरफ क्या बनेगा, मैग्नेटिक फील्ड। ठीक है, अब मान लेते हैं मैग्नेटिक फील्ड किस तरह से बनता है, ये देखिए इसके चारों तरफ जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस बनता है वो इस तरीके से बनता है। मैग्नेटिक फील्ड लाइंस इस तरीके से बनता है।
और मैग्नेटिक फील्ड लाइन हमेशा बंद लूप होता है, इसलिए ये वाला जो लूप है ये पूरा आके यहाँ पर क्लोज होगा, ये वाला पूरा इधर आकर क्लोज होगा, ये वाला इधर आकर क्लोज होगा। मैग्नेटिक फील्ड लाइन हमेशा बंद लूप बनता है। यहाँ से फील्ड लाइन निकलेगा, ये पूरा घूमते हुए यहाँ पर आएगा। इस तरीके से किसी भी सर्कुलर करंट कैरिंग वायर के चारों तरफ मैग्नेटिक फील्ड बनेगा। क्योंकि ये वायर है और वायर में क्या फ्लो हो रहा है, करंट, तो जब भी किसी वायर में करंट फ्लो होगा तो उसके चारों तरफ मैग्नेटिक फील्ड बनेगा। इसका मतलब यहां पर मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन किधर होगा, टेंजेंट की तरफ। यहां पर मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन किधर होगा, टेंजेंट के तरफ। यहां पर फील्ड का डायरेक्शन होगा टेंजेंट के तरफ, यहां पर फील्ड का डायरेक्शन होगा टेंजेंट के तरफ। तो किसी सर्कुलर करंट कैरिंग वायर, किसी वृत्ताकार धारावाही तार के चारों तरफ मैग्नेटिक फील्ड बनता है। मैग्नेटिक फील्ड को रिप्रेजेंट करने के लिए, मैग्नेटिक फील्ड को दर्शाने के लिए हम लोग मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्स या मैग्नेटिक फील्ड लाइंस खींचते हैं। तो ये यहां पर रिप्रेजेंट कर रहा है, ये सारा क्या है, ये मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्स है या मैग्नेटिक फील्ड लाइंस है। यह magnetic field lines magnetic field को रिप्रेजेंट करता है। जहां पर लाइन सटा होगा वहां पर स्ट्रॉन्ग फील्ड होगा, जहां पर लाइन के बीच का डिस्टेंस अधिक होगा वहां पर वीक फील्ड होगा। आप देख सकते हैं कि किसी भी पॉइंट पर मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन किधर होता है, टेंजेंट के अलोंग होता है। जैसे इस पॉइंट पर मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन ऊपर की ओर होगा, यहां पर भी मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन ऊपर की ओर होगा। इस लाइन को एक्सिस ऑफ द लूप कहते हैं। ये जो लाइन है वर्टिकल लाइन, इसको क्या बोलते हैं, एक्सिस यानी अक्ष। ठीक है, तो ये रहा आपका मैग्नेटिक फील्ड लाइंस का पैटर्न किसी सर्कुलर करंट कैरिंग वायर के कारण। अब आप देख सकते हैं कि इसका जो एक्सियल लाइन होता है, एक्सियल लाइन पर फील्ड का डायरेक्शन किधर है, ऊपर की ओर, है ना। एंटी क्लॉकवाइज करंट है तो फील्ड का डायरेक्शन किधर होगा, ऊपर की ओर। मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन ऊपर की ओर होगा। यहां पर मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन ऊपर नहीं है बल्कि थोड़ा सा टेढ़ा है, देखो ऐसे, फिर यहां पर टेढ़ा होगा इस तरीके से। लेकिन एक्सियल लाइन पर मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन यहां पर देखो, ये एक्सियल लाइन है, फील्ड का डायरेक्शन ऊपर है, यहां पर भी फील्ड का डायरेक्शन ऊपर है, यहां पर भी फील्ड का डायरेक्शन ऊपर है। तो एक्सियल लाइन पर कैसा मैग्नेटिक फील्ड होता है, ऊपर की ओर, यानी अपवर्ड मैग्नेटिक फील्ड होता है। ठीक है, जैसे समझिएगा, ये हमारा करंट लूप है, सर्कुलर करंट लूप, ठीक। और ये वाला जो लाइन है जो सेंटर से पास हो रहा है, ध्यान से देखिएगा, ये वाला लाइन, ये लाइन कहां से पास हो रहा है, सेंटर से। इस लाइन को हम एक्सिस कहते हैं। इस लाइन के किसी भी पॉइंट पर, इस एक्सियल लाइन के किसी भी पॉइंट पर फील्ड का डायरेक्शन किधर होगा, बाहर की ओर होगा। अगर एंटी क्लॉकवाइज करंट है, जैसे अगर ऐसे रखा जाए लूप को तो ये एक्सियल लाइन हो गया।
तो अगर एंटी क्लॉकवाइज करंट है तो मैग्नेटिक फील्ड किधर होगा, ऊपर की ओर होगा। अगर क्लॉकवाइज करंट है तो मैग्नेटिक फील्ड किधर होगा, नीचे की ओर होगा। इस लाइन को हम एक्सियल लाइन कहते हैं। इसको हम ऐसे भी दिखा सकते हैं, इसको हम ऐसे भी दिखा सकते हैं। क्लियर है? तो टॉपिक का नाम है magnetic field on the axis of a circular current loop. एक सर्कुलर करंट लूप है, ये मान लीजिए एक सर्कुलर करंट लूप है, ठीक है। यह लूप एकदम वर्टिकल प्लेन में रखा हुआ है। ये लूप कैसे रखा हुआ है, ये जो करंट लूप है ये वाई जेड प्लेन में है। वाई जेड प्लेन में है मतलब कुछ इस तरीके से रखा हुआ है, ये इस तरीके से है, ठीक। और एक्सिस आपका किधर है, इधर है, ये एक्सियल लाइन है। ये आपका लूप है इस तरीके से वाई जेड प्लेन में, ये हमारा वाई जेड प्लेन है, वर्टिकल प्लेन, और इस तरीके से ये एक्सियल लाइन है। ये थोड़ा सा समझिएगा, यहां पर ये थ्री डी डायग्राम है इसलिए थोड़ा सा कंफ्यूजन हो सकता है। ये आपका एक्सियल लाइन है, एक्सियल लाइन और एक्सिस ऑफ the loop. इस लूप में आई एम्पियर का करंट फ्लो हो रहा है। ये लूप का सेंटर है और ये आपका एक्सियल लाइन है। यहां पर P एक पॉइंट है, इस पॉइंट P पर मैग्नेटिक फील्ड B का वैल्यू फाइंड करना है। इस पूरे लूप के कारण, ये जो पूरा सर्कुलर करंट लूप है, इस करंट लूप में कितना करंट फ्लो हो रहा है, आई एम्पियर का। इस करंट लूप के कारण पॉइंट P पर मैग्नेटिक फील्ड का वैल्यू निकालना है। और पॉइंट P कहां है, पॉइंट P axis पर है। और ये सेंटर से कितने डिस्टेंस पर है, तो सेंटर मान लो O है, सेंटर O से ये x distance पर है। बिंदु P कैसा पॉइंट है, तो पॉइंट P axial point है जो सेंटर से x distance पर है। इस लूप का रेडियस मान लीजिए r है, r क्या है, इस लूप का रेडियस है। तो पॉइंट P पर मैग्नेटिक फील्ड निकालने के लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, उस लूप में, इस सर्कुलर लूप में एक छोटा सा करंट एलिमेंट लेंगे आईडीएल, उसके कारण मैग्नेटिक फील्ड निकाल लेंगे, फिर उसको हम क्या करेंगे, इंटीग्रेट करेंगे। तो चलिए यहां पर हम एकदम सबसे ऊपर, सबसे ऊपर यहां बिंदु M पर एक छोटा सा टुकड़ा लेते हैं इस तार का। ये देख रहे हैं सबसे ऊपर वाला पॉइंट M, इस पॉइंट पर हम एक छोटा सा करंट एलिमेंट लेते हैं आईडीएल। ये आईडीएल वेक्टर एकदम छोटा सा वेक्टर है जो एकदम टॉप पर है, यहां पर आईडीएल वेक्टर।
और इस करेंट एलिमेंट के रिस्पेक्ट में बिंदु P का पोजीशन वेक्टर R है। करंट एलिमेंट के रिस्पेक्ट में बिंदु P का पोजीशन वेक्टर R है। आप याद करिए बायो सेवर्ट लॉ में हमने पढ़ाया था किसी पॉइंट पर, जैसे मान लो ये करंट एलिमेंट है आईडीएल, ये वेक्टर आईडीएल है, और यहां पर बिंदु P पर आपको मैग्नेटिक फील्ड डीबी निकालना है, क्योंकि करंट एलिमेंट के कारण जो मैग्नेटिक फील्ड होगा वो बहुत कम होगा। करंट एलिमेंट बहुत छोटा एलिमेंट होता है, इसके कारण मैग्नेटिक फील्ड का वैल्यू कितना होगा, डीबी। तो मान लीजिए करंट एलिमेंट के सापेक्ष बिंदु P का पोजीशन वेक्टर R है। अब आईडीएल वेक्टर और आर वेक्टर के बीच का एंगल कितना होता है, थीटा। तो डीबी का फॉर्मूला क्या होता है, mu naught by four pi IDL sine theta by R square, जहां आर ये डिस्टेंस है। तो मान लीजिए इस पूरे लूप के कारण, इस पूरे लूप के कारण बिंदु P पर, मतलब यहां पर आपको मैग्नेटिक फील्ड निकालना है। तो सबसे पहले हमने यहां पर इस लूप के सबसे टॉप पॉइंट यानी M पर क्या किया, एक छोटा सा करंट एलिमेंट लिया आईडीएल। इस करंट एलिमेंट के सापेक्ष बिंदु P का पोजीशन वेक्टर R है। अब देखिए ये आईडीएल वेक्टर और आर वेक्टर, ये आईडीएल वेक्टर है और ये हमारा आर वेक्टर है पोजीशन, इस दोनों के बीच का एंगल कितना है, इस दोनों के बीच का एंगल है 90 डिग्री। इस चीज को समझिए, आईडीएल वेक्टर और आर वेक्टर के बीच का एंगल कितना है 90। ये वाला जो एंगल देख रहे हैं ये एंगल 90 डिग्री है। किसके बीच, IDL vector and R vector. इसको आप समझिएगा, ये हमारा करंट लूप है और ये मेरा कौन सा लाइन है, ये मेरा एक्सियल लाइन है, दिख रहा है ना। पॉइंट पी कहां पर होगा, एक्सिस पर, यहां जहां पर हमने पकड़ा हुआ है यहां पर देखिए पॉइंट पी है, यहां पर आपका करंट एलिमेंट है, यहां पर सबसे टॉप पर यहां पर आपका करंट एलिमेंट है। इधर आप देखिए ये करंट एलिमेंट है, इस तरीके से करंट एलिमेंट का डायरेक्शन किधर है, इधर आपकी ओर है। और यहां पर जो पोजीशन वेक्टर है आर, पोजीशन वेक्टर आर का डायरेक्शन किधर है, इधर, क्योंकि पॉइंट पी यहां पर है एक्सिस पर, यहां पर है पॉइंट पी, तो पोजीशन वेक्टर आर ऐसे जाएगा, तो दोनों के बीच का एंगल आप देख रहे हैं 90 डिग्री है। इसको आप खुद से प्रैक्टिस, प्रैक्टिस कर लीजिएगा कि कितना एंगल बनता है, 90 डिग्री का एंगल यहां पर बनता है, ठीक है। तो यहां पर ये जो एंगल है थीटा, ये कितना डिग्री है, 90 डिग्री। इस छोटे से करंट एलिमेंट के कारण पॉइंट पी पर मैग्नेटिक फील्ड का वैल्यू मान लीजिए डीबी है, और डीबी का डायरेक्शन किधर होगा, आईडीएल क्रॉस आर। तो जब आईडीएल और आर का हम क्रॉस करेंगे तो ये इस प्लेन पर परपेंडिकुलर अपवर्ड की ओर होगा, मतलब इधर हो जाएगा वेक्टर डीबी, ठीक है। अब मान लेते हैं ये वाला एंगल थीटा है, ये एंगल किसके बीच का है, ये आर और ये स्मॉल are, इस दोनों के बीच का एंगल कितना है, थीटा। ये 90 डिग्री किसके बीच का एंगल था, आईडीएल वेक्टर और आर वेक्टर। ध्यान दीजिएगा, वेक्टर आईडीएल और वेक्टर आर, इसके बीच का एंगल है 90 डिग्री। इसको और आप अच्छे से समझ सकते हैं।
यहाँ पर आइडियल वेक्टर इधर है और आर वेक्टर ऐसे करके आएगा, तो ये एंगल हमारा कितना होगा? 90 डिग्री। जबकि थीटा कौन सा एंगल है? थीटा है ये रेडियस जो है आर, आर क्या है? रेडियस है लूप का, और ये वाला जो आर है इसके बीच का ये वाला एंगल है थीटा। दोनों अलग-अलग एंगल है, ये एंगल 90 है जबकि ये वाला एंगल कितना है? थीटा है, ठीक है। तो इस करंट एलिमेंट के कारण पॉइंट पी पर मैग्नेटिक फील्ड का वैल्यू कितना है? डीबी। मान लो ये एंगल थीटा है, ये एंगल 90 है, तो ये वाला एंगल कितना होगा? 90 माइनस थीटा। अब चूँकि ये एंगल 90 है, आप जानते हैं वेक्टर डीबी जो होता है वो आइडियल क्रॉस आर इसके अलोंग होता है। वेक्टर डीबी का दिशा किधर होता है? वेक्टर डीबी का डायरेक्शन होता है आइडियल क्रॉस आर. इसका मतलब वेक्टर डीबी आइडियल पर भी लंब होगा और वेक्टर डीबी आर पर भी लंब होगा, तो आर पर लंब होगा ये वेक्टर डीबी, ठीक ना। तो ये एंगल कितना हो जाएगा? 90 डिग्री। अब देखो ये 90 माइनस थीटा है, ये 90 है, तो इधर का एंगल कितना होगा? तो इस तीनों एंगल का सम कितना होना चाहिए? 180 डिग्री। इस एंगल, इस एंगल और इस एंगल को अगर जोड़ा जाए तो कितना होगा? 180। तो 90 माइनस थीटा प्लस 90 प्लस इस एंगल को कुछ मान लीजिए, इस एंगल को हम मान लेते हैं फाइव, तो plus five is equal to कितना होना चाहिए? 180 डिग्री। तो 90 प्लस 90, 180 और 180 कैंसिल हो गया, तो फाइव इज इक्वल टू कितना? माइनस थीटा को इधर ले आएँगे तो कितना आ गया? थीटा। इसका मतलब ये जो एंगल होगा इसका वैल्यू हो जाएगा थीटा। तो इस एंगल का वैल्यू हो गया थीटा। इस एंगल को हम हटा देते हैं यहाँ से। अब यहाँ पर एक वाई एक्सिस बनाते हैं और इसको हम मान लेते हैं एक्स एक्सिस। ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है। ये एंगल आपका कितना है? थीटा। तो फिर से समझिएगा, ये आपका क्या है? सर्कुलर करंट लूप। इस सर्कुलर करंट लूप के कारण पॉइंट पी पर हमको क्या चाहिए? मैग्नेटिक फील्ड चाहिए। इस सर्कुलर करंट लूप के कारण पॉइंट पी पर क्या चाहिए? Magnetic field. यहाँ पर हमने एक छोटा सा करंट एलिमेंट लिया आइडियल, इसके कारण यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड कितना है? डीबी। ये वेक्टर डीबी का डायरेक्शन एक्स एक्सिस से कितने एंगल पर होगा? थीटा। जहाँ थीटा किसके बीच का एंगल है? थीटा जो है angle between R and R, इस दोनों के बीच का एंगल थीटा है, जबकि angle between IDL vector and R vector, इसके बीच का एंगल कितना है? 90 डिग्री है। अब देखिए डीबी का वैल्यू क्या होगा? डीबी का वैल्यू हो जाएगा mu naught by four pi IDL, यहां पर आईडीएल और आर के बीच का एंगल 90 है तो IDL sine 90 by R square. तो इसका वैल्यू हो जाएगा mu naught by four pi IDL by R square. ये वैल्यू निकल गया डीबी का, ठीक है। अब देखिए एक और करंट एलिमेंट लेते हैं यहां पॉइंट एन पर, सबसे नीचे, सबसे ऊपर पॉइंट एम पर हमने करंट एलिमेंट लिया, वैसे ही सबसे नीचे यानी ये जो डायमीटर वाला लाइन है इसको डायमीटर वाला लाइन कहते हैं, यहां पर इसके ठीक डायमेट्रिकली अपोजिट पॉइंट एन पर एक हमने करंट एलिमेंट लिया आईडीएल। इस वेक्टर आईडीएल का डायरेक्शन इधर होगा अंदर की ओर, इसका डायरेक्शन किधर होगा बाहर की ओर। इस आईडीएल के कारण पॉइंट पी पर मैग्नेटिक फील्ड का वैल्यू मान लीजिए डीबी है, ठीक है, और ये कितने एंगल पर है? थीटा एंगल, लेकिन इसके कारण जो मैग्नेटिक फील्ड होगा वो नीचे की ओर होगा। इस करंट एलिमेंट के कारण मैग्नेटिक फील्ड यहां पर किधर होगा? नीचे की ओर, और इस करंट एलिमेंट के कारण मैग्नेटिक फील्ड किधर होगा? ऊपर की ओर। अब देखिए इस डीबी वेक्टर का दो कंपोनेंट आएगा, इधर एक्स कंपोनेंट कितना होगा? डीबी कॉस थीटा, और वाई कंपोनेंट कितना होगा? DB sine theta. Vector scalar में आपने पढ़ा होगा किसी वेक्टर का दो कंपोनेंट हो सकता है, एक्स कंपोनेंट वाई कंपोनेंट। ये वेक्टर जो है एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस के बीच में है, तो इसका एक्स कंपोनेंट होगा डीबी कॉस थीटा, जिधर थीटा होगा उधर कॉस कंपोनेंट आता है, जिधर थीटा नहीं होता उधर साइन कंपोनेंट आएगा। उसी प्रकार ये वाला जो मैग्नेटिक फील्ड है डीबी, इस एलिमेंट के कारण जो मैग्नेटिक फील्ड है डीबी, इसका भी दो कंपोनेंट आएगा, dB cos theta and dB sine theta. अब आप देखिए इसका वाई कंपोनेंट कैंसिल हो जाएगा, डीबी साइन थीटा ऊपर है और डीबी साइन थीटा नीचे है। अब आप जानते हैं दो इक्वल अपोजिट वेक्टर को अगर हम जोड़ेंगे तो वो कैंसिल होकर कितना वैल्यू देगा? जीरो। तो ये डीबी साइन थीटा ऊपर और डीबी साइन थीटा नीचे कैंसिल हो जाएगा, तो इसका केवल एक्स कंपोनेंट ऐड होगा, dB cos theta dB cos theta. तो इसका मतलब ये वाला जो करंट एलिमेंट है और ये वाला जो करंट एलिमेंट है दोनों का वाई कंपोनेंट कैंसिल हो रहा है, केवल एक्स कंपोनेंट ही ऐड हो रहा है। उसी प्रकार यहां पर अगर एक करंट एलिमेंट लिया जाए और इसके ठीक डायमेट्रिकली अपोजिट यहां पर एक करंट एलिमेंट लिया जाए तो दोनों का वाई कंपोनेंट कैंसिल होगा। इस एलिमेंट का मैग्नेटिक फील्ड मान लो इधर आएगा और इस एलिमेंट का मैग्नेटिक फील्ड इधर आएगा, फिर दोनों का वाई कैंसिल होगा, एक्स ऐड होगा। फिर यहां पर अगर एक करंट एलिमेंट लिया जाए और ठीक इसके डायमेट्रिकली अपोजिट वाले पॉइंट यहाँ पर एक करंट एलिमेंट लिया जाए तो दोनों का फिर क्या होगा, एक्स कंपोनेंट ऐड होगा, वाई कंपोनेंट कैंसिल होगा। फिर यहाँ पर एक करंट एलिमेंट लिया जाए और ठीक इसके डायमेट्रिकली अपोजिट यहाँ पर एक करंट एलिमेंट लिया जाए तो दोनों का एक्स कंपोनेंट ऐड होगा, वाई कंपोनेंट कैंसिल होगा। तो हम देख सकते हैं कि इस पूरे लूप में बहुत सारा करंट एलिमेंट होगा और हर एक करंट एलिमेंट के ठीक डायमेट्रिकली अपोजिट एक एलिमेंट होगा। अब आप देखो यहाँ से लेकर यहाँ तक, मान लीजिए यहाँ से लेकर यहाँ तक 10 करंट एलिमेंट है, तो ठीक इसके अपोजिट में 10 करंट एलिमेंट इधर होगा। अगर आधे वृत्त में 10 करंट एलिमेंट होगा तो बाकी आधे वृत्त में उसी का डायमेट्रिकली अपोजिट करंट एलिमेंट होगा, ठीक है। लेकिन आप जानते हैं कि इस आधे सर्कल में बहुत सारा करंट एलिमेंट होगा, केवल 10 ही नहीं होगा, मान लीजिए 10 लाख करंट एलिमेंट है, तो ठीक इसका डायमेट्रिकली अपोजिट यानी इधर बाकी आधे सर्किल में डायमेट्रिकली अपोजिट एलिमेंट होगा 10 लाख, सारे एलिमेंट का वाई कंपोनेंट कैंसिल होगा और केवल कौन सा कंपोनेंट ऐड होगा, एक्स कंपोनेंट। इसका मतलब पॉइंट पी पर जो टोटल मैग्नेटिक फील्ड हो जाएगा पूरे लूप के कारण, पूरे लूप के कारण मतलब इस लूप में जितना भी करंट एलिमेंट है सारे करंट एलिमेंट के कारण जो बिंदु पी पर टोटल मैग्नेटिक फील्ड होगा या नेट मैग्नेटिक फील्ड होगा वो कैसे निकलेगा, तो वो इसी डीबी कॉस थीटा को इंटीग्रेट करके निकलेगा, क्योंकि आप जानते हैं कि जितना भी इसमें करंट एलिमेंट होगा सबका वाई कंपोनेंट कैंसिल हो जाएगा, केवल आपको एक्स कंपोनेंट ऐड करना है। तो यहाँ पर किस कंपोनेंट का इंटीग्रेशन होगा, डीबी कॉस थीटा। तो देखिए पूरे लूप के कारण जो मैग्नेटिक फील्ड होगा, magnetic field at point P due to whole loop, इस पूरे लूप के कारण बिंदु P पर जो रिजल्टेंट मैग्नेटिक फील्ड होगा B, वो कैसे निकलेगा, integration of dB cos theta. इसी x component को इंटीग्रेट करिएगा तो पूरे लूप के कारण मैग्नेटिक फील्ड मिल जाएगा। अब देखते हैं डीबी का वैल्यू कितना था, डीबी का वैल्यू था mu naught by four pi I dl sine 90 by R square. किसी एक करंट एलिमेंट के कारण जो यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड का हमने वैल्यू निकाला था तो बताया था कि आईडीएल वेक्टर और आर वेक्टर के बीच का एंगल 90 है। फिर क्या है, कॉस थीटा। कॉस थीटा का वैल्यू यहाँ से देखिए, यहाँ पर एक समकोण त्रिभुज बन रहा है, राइट एंगल ट्रायंगल। इस राइट एंगल ट्रायंगल को यहाँ पर हम बना लेते हैं। इस समकोण त्रिभुज को देखिए, यहाँ पर ये वाला, ये जो है ये रेडियस ऑफ the loop है, ये जो है डिस्टेंस है, सेंटर से इस बिंदु P की दूरी कितनी है x, और यहाँ से लेकर यहाँ तक का डिस्टेंस है आर, ये एंगल है थीटा। तो बताइए कॉस थीटा का वैल्यू क्या होगा? कॉस थीटा का वैल्यू होता है बेस बाय हाइपोटेनस, तो बेस कितना है कैपिटल आर और हाइपोटेनस कितना है स्मॉल are. तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं कॉस थीटा बराबर capital R by small R. तो यहाँ पर वैल्यू पुट करेंगे तो ये हो जाएगा कॉस थीटा का value capital R by small R और साइन 90 का वैल्यू कितना हो जाएगा वन, ये हो जाएगा। अब इसमें जो भी कांस्टेंट है इसको हम क्या करेंगे बाहर, और जो वेरिएबल है वो अंदर में रहेगा। तो अब देखिए इसको सॉल्व करेंगे, कांस्टेंट को बाहर करते हैं, mu naught by four pi, ये क्या आ जाएगा बाहर आ जाएगा। ये करंट I क्या है कांस्टेंट है, ये आर क्या है कांस्टेंट है, और ये आर स्क्वायर इंटू are, ये देख रहे हैं आर स्क्वायर इंटू are, ये आर क्यूब क्या है कांस्टेंट है, अंदर में केवल क्या रहेगा डीएल, ये सारा कुछ कांस्टेंट है क्योंकि करंट एलिमेंट आप कहीं पर भी लीजिएगा तो इस लूप का रेडियस चेंज नहीं होगा। करंट एलिमेंट आप कहीं पर भी लीजिएगा तो ना तो लूप का रेडियस चेंज होगा और ना ये डिस्टेंस चेंज होगा, क्योंकि कहीं पर भी करंट एलिमेंट लीजिएगा तो उसका डिस्टेंस बिंदु पी से सेम ही आएगा। क्योंकि ये कौन सा लाइन है एक्सियल लाइन है, तो एक्सियल लाइन पर कोई पॉइंट अगर पी है तो वह सारे करंट एलिमेंट से बराबर दूरी पर होगा। इस चीज को हम दिखाते हैं। ये आपका करंट लूप है और ये आपका एक्सियल लाइन है। एक्सियल लाइन पर जो पॉइंट लेंगे पी, जैसे यहाँ पर मान लो एक पॉइंट है पी, ये पॉइंट सारे करंट एलिमेंट से, यहाँ पर जितना भी करंट एलिमेंट आएगा लूप पर, ये सारा डिस्टेंस क्या होगा सेम आएगा। आप इसको सेंटर में रखकर आप थिंक करिए कि जितना भी करंट एलिमेंट होगा इस सर्कल पर, वो सारा करंट एलिमेंट इस बिंदु पी से बराबर बराबर डिस्टेंस पर होगा। तो ये सारा कुछ कांस्टेंट है, तो केवल किसका इंटीग्रेशन होगा डीएल का। अब आप जानते हैं डीएल का इंटीग्रेशन क्या होगा, इसमें जितना भी डीएल है, छोटा छोटा लेंथ, ये डीएल का मतलब छोटा सा लेंथ होता है, तो जितना भी डीएल होगा सबको अगर जोड़ेंगे तो पूरे सर्किल का लंबाई निकलेगा, और पूरे वृत्त की लंबाई को परिधि कहते हैं, सरकमफेरेंस कहते हैं, जिसका फॉर्मूला होता है टू पाई आर. तो यहाँ पर डीएल का इंटीग्रेशन क्या लिखेंगे two pi R, mu naught by four pi I R बटे R cube into two pi R, जहाँ आर क्या है लूप का रेडियस है। अब इसको सॉल्व करते हैं तो बी का वैल्यू हो जाएगा mu naught I R into two pi R by four pi R cube.
अब देखो यहाँ पर टू पाई और फोर पाई, यहाँ पर टू आएगा, mu naught I R into R क्या हो गया, R square by two R cube. अब स्मॉल are को क्या लिखिएगा, यहाँ पर देखिए तो स्मॉल are क्या है, हाइपोटेनस लेंथ है। इस समकोण त्रिभुज के कर्ण का लंबाई कितना है, स्मॉल are, तो कर्ण का लंबाई क्या होता है, अंडर रूट लंब स्क्वायर यानी आर स्क्वायर जोड़ आधार स्क्वायर यानी एक्स स्क्वायर। तो यहाँ पर mu naught I R square by two into R cube है, आर का वैल्यू कितना है, under root R square plus X square, इसको हम लिख सकते हैं R square plus X square पर पावर वन बाई टू। तो यहाँ पर हो जाएगा R square plus X square पर पावर वन बाई टू। ये तो हो गया स्मॉल are का वैल्यू, क्योंकि स्क्वायर रूट का मतलब वन बाई टू पावर होता है और उस पर क्या है, क्यूब है, तो ये हो जाएगा mu naught I R square by two into R square plus X square पर power one by two into three, three by two. यही हो गया फॉर्मूला। किसी करंट, सर्कुलर करंट लूप के एक्सियल पॉइंट पर मैग्नेटिक फील्ड का ये फॉर्मूला होता है, जहां पर आर क्या है, आर जो है वो लूप का रेडियस है, और एक्स क्या है, जिस पॉइंट पर आपको मैग्नेटिक फील्ड निकालना है वह पॉइंट सेंटर से कितने डिस्टेंस पर है, एक्स डिस्टेंस पर है। ठीक है, तो हम लोगों को फॉर्मूला मिल गया है। ये मान लीजिए सर्कुलर करंट लूप है, इसमें आई एम्पियर का करंट फ्लो हो रहा है, इस लूप का रेडियस are है, इस लूप का सेंटर ओ है, ये लूप का एक्सियल लाइन है, यहां पर एक पॉइंट है पी। पूरे लूप के कारण बिंदु पी पर मैग्नेटिक फील्ड बी का वैल्यू निकालना है। ये जो डिस्टेंस है ये डिस्टेंस स्मॉल are है, और ये जो एक्सियल पॉइंट है वो सेंटर से कितने डिस्टेंस पर है, एक्स डिस्टेंस पर। तो मैग्नेटिक फील्ड का क्या फॉर्मूला मिला, mu naught by four pi, sorry mu naught I R square, mu naught I R square by two into R square plus X square पर पावर थ्री बाई टू। इस फॉर्मूला को आप अच्छे से याद कर लेंगे। अब जरा यहां पर एक स्पेशल केस लीजिए, अगर यह बिंदु P centre पर आ जाए तो x का वैल्यू जीरो हो जाएगा। अब मान लो ये बिंदु P को अगर हम यहां लाएंगे तो ये जो डिस्टेंस है ये घटेगा, पॉइंट P अगर और नजदीक आएगा तो और घटेगा। अगर पॉइंट P धीरे धीरे सेंटर पर आ जाए तो यह x का वैल्यू क्या होगा, जीरो होगा। तो यानी मैग्नेटिक फील्ड एट सेंटर, अगर सेंटर पर निकालना हो, इस लूप के केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र का मान निकालना हो तो मैग्नेटिक फील्ड एट सेंटर होगा mu naught I R square by two into R square plus X का वैल्यू कितना हो जाएगा, जीरो। अगर हम पॉइंट ये लेंगे तो ये पॉइंट के लिए एक्स का मान जीरो होगा कि नहीं, यह जो फार्मूला है किसी भी एक्सियल पॉइंट के लिए काम करेगा। यह P जैसे एक्सियल पॉइंट है जो सेंटर से x distance पर है, वैसे ही O जो है ये सेंटर, ये भी तो एक्सिस पर है, तो यह कितने डिस्टेंस पर है, सेंटर सेंटर से कितने डिस्टेंस पर है, जीरो। मतलब अगर पॉइंट यहां पर लेते हैं तो x का वैल्यू यहां पर जीरो हो जाएगा, zero square three by two. अब देखो ये टू और ये टू कैंसिल हो गया, तो ये जो आएगा value mu naught I R square by two R cube हो जाएगा। अब एक आर यहां पर आर स्क्वायर है, आर क्यूब है, तो दो आर कैंसिल होगा तो क्या बचेगा, mu naught I by two R. ये हो गया सेंटर पर मैग्नेटिक फील्ड का value, the value of magnetic field at centre. तो बताइए किसी सर्कुलर लूप के सेंटर पर मैग्नेटिक फील्ड का क्या वैल्यू होता है, mu naught I by two R. किसी सर्कुलर लूप के सेंटर पर मैग्नेटिक फील्ड का ये वैल्यू होता है। और डायरेक्शन क्या होगा, अगर करंट एंटी क्लॉकवाइज फ्लो हो रहा है तो डायरेक्शन बाहर की ओर होगा, यानी अपवर्ड बाहर की ओर होगा। यहां बिंदु पी पर मैग्नेटिक फील्ड बाहर होगा, यहां पर भी मैग्नेटिक फील्ड बाहर की ओर होगा। तो बिंदु पी पर मैग्नेटिक फील्ड का ये फॉर्मूला है और सेंटर पर मैग्नेटिक फील्ड का ये फॉर्मूला है। दोनों फॉर्मूला को अच्छे से याद कर लेंगे। चलिए नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं। Thank you.